नमस्कार बच्चों, मैं डिम्पल सैनी तो हाजिर हूँ आपके सामने फिर से आपकी ऑनलाइन क्लास लेकर। तो आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन है आपकी इस हिंदी की कक्षा में। तो हम पढ़ रहे हैं U.P. Board की सामान्य हिंदी ट्वेल्थ क्लास की प्रथम पाठ जो हमारा था राष्ट्र का स्वरूप, वासुदेव शरण अग्रवाल जी द्वारा लिखा गया। अब उसके हम अंत में जो करने जा रहे हैं वो है आज हमारा लेक्चर नंबर थ्री और उसके आज प्रश्न उत्तर हम करने जा रहे हैं। तो प्रश्न उत्तर में देखिए मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आंसर लेकर आई हूँ, जिसमें राष्ट्र का स्वरूप नामक जो हमारा पाठ है उस पाठ का पूरा सारांश निकल कर आ जाता है कि जितनी चीज़ें हमें जाननी चाहिए और जिस जितने उत्तर हमें जानने चाहिए वो सारे उत्तर उसमें निकल कर आ जाते हैं। तो चलते हैं हम हमारे प्रश्न उत्तरों की तरफ कि हमारा हमें अब कितना काम करना है, कितना याद करना है, किन किन चीज़ों को पढ़ना है। तो पाठ तो हमने पढ़ लिया, जो हमारा लेसन था वो कंप्लीट हो चुका है, हमारा जो कवि परिचय वो भी कंप्लीट हो चुका था। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को याद होगा वो कवि परिचय, ठीक है। और आप सभी को ये भी याद होगा कि राष्ट्र का निर्माण करने में किन तत्वों की आवश्यकता होती है, वो तीन तत्व आप सभी को याद होंगे और उनमें से जो प्रमुख तत्व है वो क्या है, ठीक है, और उसका मूल भाव क्या है, वो सारी चीज़ें आप सभी को पता होगी। तो हम चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर की तरफ कि कौन-कौन से प्रश्न हैं पढ़ने हैं आज हमें, देखते हैं कौन-कौन से प्रश्न याद हो जाते हैं। अभी के अभी जो प्रश्न याद हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है ये, ठीक है। तो ये है हमारे प्रश्न उत्तर। तो पहला प्रश्न हमारा है वह है, राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी उतना ही राष्ट्रीय भावों का अंकुर पल्लवित होगा। यानी कि जितना आ, लेखक यहाँ पर जो प्रश्न पूछा जा रहा है वो ये पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीयता की जड़ें जितनी, राष्ट्रीयता की भावना जितनी गहरी होगी उतना ही राष्ट्रीय भावों का जो अंकुर है वो पल्लवित होगा, यानी कि फैलता रहेगा, उसके जो बीज है वो फैलते रहेंगे। इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। तो देखिए उत्तर क्या है इसका कि राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी उतना ही राष्ट्रीय भावों का अंकुर पल्लवित होगा। इस पंक्ति का आशय यह है कि हम पृथ्वी के गौरवपूर्ण अस्तित्व के प्रति जितना अधिक सचेत रहेंगे। गौरवपूर्ण अस्तित्व से मतलब क्या होता है, यानी कि पृथ्वी की गौरव गाथा, यानी कि पृथ्वी का मान सम्मान जितना बढ़े उसके लिए जब हम सचेत रहेंगे, यानी कि हम जागरूक रहेंगे, क्या हमारी जो पृथ्वी है, हमारे जो देश है, हमारा जो राष्ट्र है, उसको कैसे फला फूला बनाए, ये जब भावना हमारे अंदर रहेगी तो स्वतः ही उतनी ही अधिक राष्ट्रीयता की बलवती होने की संभावना हो गई। फिर तो अपने आप ही जो राष्ट्रीयता की भावना है वो आगे विकसित हो जाएगी। अन्य शब्दों में राष्ट्रीयता का आधार जितना सशक्त होगा, कि राष्ट्रीयता का आधार जहां से राष्ट्रीयता निकलती है, जहां से ये भावना पनपती है, वो भाव, वे भाव जब मजबूत होंगे तो उतनी ही अधिक उसकी राष्ट्रीयता की भावना विकसित होगी, ठीक है। तो प्रथम जो हमारा पहला प्रश्न था उसका आंसर हमने पढ़ लिया है कि जितना कि जब तक पृथ्वी के गौरवपूर्ण जो अस्तित्व है उसके प्रति हम जितना सचेत रहेंगे, जितना जागरूक रहेंगे, उतनी अधिक राष्ट्रीयता की बलवती होने की संभावना होती है। ठीक है, कि हम जितना जागृत रहेंगे, हमें जागृत रहने की आवश्यकता है, किसी और को नहीं। हम दूसरों से क्यों कहें कि भाई देशभक्त बनो, हम पहले हम तो बन जाए, हम स्वयं को तो बदले। पहले हमें उस राष्ट्रीयता की भावना को अपने मन में बसाना है, धारण करना है। उसके बाद देखिए राष्ट्रीयता की भावना जो धीरे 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 कैसे अपने पैरों को पसार लेती है और अपना जो विशाल आकार है वो बना लेती है। आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर दो, पृथ्वी के प्रति हमारा क्या धर्म है? ठीक है, पृथ्वी के प्रति हमारे कुछ कर्तव्य है, धर्म है, वह क्या है? तो पृथ्वी के प्रति हमारा यह धर्म है कि हम प्रारंभ से अंत तक पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की जानकारी रखें। भौतिक स्वरूप यानी कि पृथ्वी के भूभाग में जितनी चीजें, जितने तत्व पाए जाते हैं, उन तत्वों की जानकारी हमें बखूबी पता होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद कहा है तथा उसके रूप, फिर उसका रूप कैसा है, उसके सौंदर्य, उसकी उपयोगिता, उसके रूप की, उसकी सुंदरता की, यानी कि पृथ्वी में जो प्रकृति है उस प्रकृति की कितनी सुंदरता है, उसकी सुंदरता और पृथ्वी के तत्वों का क्या उपयोग है, उसकी उपयोगिता की महिमा को भली भांति पहचानना चाहिए। तो हम, हमारा जो धर्म है वो पृथ्वी के प्रति हम बखूबी से निभा रहे हैं कि सबसे पहले क्या होना चाहिए कि हमें पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की भली भांति पूर्ण जानकारी होनी चाहिए। दूसरा, उसके रूप की, उसके सौंदर्य की और उसके उपयोग की, उपयोगिता की तथा उसकी महिमा की जानकारी हमें पूरी होनी चाहिए। यानी कि पृथ्वी की कितनी महिमा है, कितना गुणगान गाया जा रहा है हमारे देश का या हमारे राष्ट्र का, विदेशों में कितना चर्चा है, वो सारी चीज़ें जब हमें पता हो जाती है तो हमारा ये धर्म पूरा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर तीन, हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए, ठीक है, भावी यानी भविष्य, ठीक है, आर्थिक यानी धन से संबंधित, धन से संबंधित अभ्युदय, अभ्युदय का मतलब होता है विकास, ठीक है, अभ्युदय के लिए या फिर हमारा उत्थान करने के लिए, ठीक है, हमें विकसित करने के लिए, हमारा उद्धार करने के लिए, हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए किसकी जांच पड़ताल अत्यंत आवश्यक है? ठीक है, किसकी जांच पड़ताल आवश्यक है कि हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए यह आवश्यक है कि पृथ्वी की कोख में भरी अमूल्य निधियां, ठीक है, कि पृथ्वी की कोख यानी कि पृथ्वी में जो अंदर की, पृथ्वी के अंदर जो अमूल्य निधियां भरी हुई है और पृथ्वी में पोषित अनेक प्रकार की धातुओं, सबसे पहले तो निधियों और धातुओं और पृथ्वी की देह को, देह यानी शरीर को, पृथ्वी के बाहरी आकार को सजाने वाली अनेक प्रकार की मिट्टियों आदि की सही प्रकार से जांच पड़ताल करना, हड़ताल नहीं होगा यहाँ, पड़ताल है, ठीक है। जांच पड़ताल या परीक्षण करके देखा जाए कि वे सब किस किस दृष्टि से उपयोगी है। यानी कि यहाँ पे जो प्रश्न पूछा गया है वह क्या कहा गया है कि हमारे जो भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए, हमारे भविष्य के आर्थिक यानी कि धन से संबंधी विकास के लिए हम किसकी जांच पड़ताल अत्यंत आवश्यक है। तो देखिए, हम पृथ्वी के अंदर जब खोजबीन करते हैं तो उसके अंदर कई प्रकार के हीरे जवाहरात निकलते, सोना चांदी निकलता है, धातुएं निकलती है, कई प्रकार के लोहा, एल्यूमिनियम, अभ्रक वगैरह जो भी है, जिप्सम, बहुत सारी धातुएं निकलती है, ठीक है। और निधियों और पृथ्वी में पोषित और अंदर की तरफ अंदर धसी हुई जितने भी धातुएं हैं वो सारी, ठीक है। और पृथ्वी की देह को यानी कि बाहर, पृथ्वी के बाहरी आवरण को सजाने वाली अनेक प्रकार की मिट्टियों, मिट्टियों के अंदर भी देखिए बहुत अमूल्य निधियां व्याप्त होती है, मिट्टियों के अंदर बहुत सारी चीजें होती है। तो उन मिट्टियों की सही प्रकार से जांच पड़ताल या परीक्षण करके देखा जाए कि वे किस किस दृष्टि से हमारे लिए उपयोगी है। मिट्टी किस तरह से उपयोगी, कि किस मिट्टी में कौन सी फसल उगती है, किस मिट्टी में कौन सी फसल उगती है, इन चीज़ों का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। अब जब इन चीज़ों का हमें ज्ञान हो जाएगा, हमें पता चल जाएगा कि परीक्षण के माध्यम से कि ये चीज़ें हमारे लिए कितनी उपयोगी है, तो क्या हमारे जो भावी यानी कि हमारा जो भविष्य है वो कभी खतरे में हो सकता है, क्योंकि हमारे पास पृथ्वी के अंदर इतना अमूल्य भंडार छिपा हुआ है, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य यही है कि हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए आवश्यक है कि हम पृथ्वी की अमूल्य निधियां, धातुएं और पृथ्वी की देह को सुंदर बनाने वाली जो चीज़ें हैं, मिट्टी वगैरह, इन चीज़ों की ठीक ढंग से जांच पड़ताल करें और ये देखें कि हमारे भविष्य में ये कितनी उपयोगी और कितना काम आने वाली है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है, अब आता है हमारा प्रश्न नंबर चार, ठीक है। उपर्युक्त गद्यांश में राष्ट्र निर्माण के किस प्रथम तत्व का महत्व दर्शाया गया है? तो गद्यांश में क्या दर्शाया गया है कि गद्यांश में राष्ट्र निर्माण के प्रथम तत्व भूमि या अथवा पृथ्वी का महत्व दर्शाया गया है। पृथ्वी का महत्व क्या है, ठीक है। ये जो गद्यांश हमने पढ़ा है उससे पहले वाला है, प्रश्न में थोड़ा आ गया है। तो हम ये बताना चाह रहे हैं कि इस पाठ में जो पहले के जो गद्यांश है, शुरुआत में जो पृथ्वी कौन कौन बताए थे जब उपयोगी, पृथ्वी, पृथ्वी, जन और राष्ट्र, ठीक है। जब पृथ्वी, जन और राष्ट्र तीनों चीजें आ जाती है, ठीक है, तो एक राष्ट्र का निर्माण होता है। तो जो तीन तत्व बताए थे राष्ट्र के निर्माण के लिए, तीन तत्व बनाए बताए थे, तो वो तीन तत्वों में सबसे पहला तत्व कौन सा था? पृथ्वी। तो यहाँ पर पृथ्वी के महत्व को बताया गया है। अब आता है प्रश्न नंबर पांच, धरती को वसुंधरा क्यों कहा जाता है? कि धरती को वसुंधरा क्यों करते हैं? पृथ्वी का पर्यायवाची जब हम पढ़ते हैं तो उसमें आता है कि पृथ्वी को वसुंधरा, पृथ्वी का एक पर्यायवाची क्या है? वसुंधरा है, भू है, धरा है, भूमि है, जननी है, ठीक है, इस तरह से। तो देखिए क्या क्यों कहते हैं धरती को वसुंधरा, इसलिए कहा गया है क्योंकि पृथ्वी अपने में अनेक प्रकार के मूल्यवान रत्न वस्तुओं को धारण किए हुए है। वसुंधरा यानी कि बहुत सारी वस्तुओं को धारण किए हुए है, बहुत सारी अमूल्य धरोहरों को धारण किए हुए है, इसलिए पृथ्वी को क्या कहा गया है? वसुंधरा कहा गया है। धरती को वसुंधरा कहा जाता है। आगे चलते हैं हम प्रश्न नंबर छह की तरफ। तो प्रश्न नंबर छह क्या कह रहा है? पृथ्वी की देह को किसने और किससे सजाया है? सबसे पहले तो किसने सजाया है और किससे सजाया है? तो देखिए उत्तर क्या है हमारा, पृथ्वी की देह, देह मतलब पृथ्वी का बाहरी आवरण जो भी है, शरीर, पृथ्वी का शरीर बोल सकते हैं उसको, किससे और किसने सजाया है? तो दिन रात बहने वाली नदियों ने। किसने सजाया है? नदियों ने। अब नदियों ने, आप कहोगे नदियों ने कैसे सजाया? तो भाई नदियां ही तो जल की पूर्ति करती है, ठीक है। नदियों के कारण जो किनारों पर और जहां पर जितने भी वन और जंगल और प्रकृति बसी हुई है, ये नदियों के कारण ही तो बसा हुआ है, ठीक है। तो पृथ्वियों, पृथ्वी को सजाने में दिन रात बहने वाली नदियों ने और पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों ने सजाया है। यहाँ आएगा मिट्टियों ने, ठीक है। यानी कि पृथ्वी की देह को किसने सजाया है कि दिन रात बहने वाली नदियों ने, और किससे सजाया है? उन नदियों ने क्या करा है? पहाड़ों को पीस पीस कर, पीस पीस कर, क्योंकि नदियां जब पहाड़ से आती है, जब नीचे गिरती है तो जो तेज, जब जब पानी तेज गति से आता है तो पहाड़ों पर चोट करता हुआ आता है और उसमें से थोड़ा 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 टुकड़ा या बारीक बारीक जो पत्थर होते हैं, कण होते हैं, उनको तोड़ती हुई नीचे लाती है, और जब भूमि पर आती है तो कई प्रकार की मिट्टियां बन जाती है वो। तो इस प्रकार से कई प्रकार की मिट्टियों से सजाया है। किसने सजाया है? नदियों ने सजाया है। और किससे सजाया है? मिट्टियों से सजाया है, ठीक है। आगे चलते हैं हम, आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सात हमारा, राष्ट्रीयता की भावना के लिए किसके प्रति चेतना जागृत होनी आवश्यक है? राष्ट्रीयता की भावना के लिए किसके प्रति हमारी चेतना, यानी कि हम किसके प्रति सचेत रहे? तो राष्ट्रीयता की भावना के लिए आवश्यक है कि यह भावना केवल भावात्मक रूप में ही ना हो, कि केवल भाव ही ना हो हमारे अंदर, ठीक है। वरन, वरन का मतलब होता है बल्कि, बल्कि राष्ट्रीयता की भावना के अंतर्गत भौतिक ज्ञान के प्रति चेतना भी जागृत हो। यानी कि ये कहा गया है कि केवल राष्ट्रीयता की भावना एक भाव बनकर ही न रहे, ठीक है। हमारे अंदर देशभक्ति की भावना है तो वो केवल भाव बनकर न रहे, उसका भौतिक रूप होना चाहिए। यानी कि हम उस राष्ट्रीयता की भावना के लिए कुछ कार्य करें, ऐसा कार्य करें जो दिखाई दे, ठीक है। तो ये कहा गया है कि राष्ट्रीयता की भावना के लिए केवल भाव आवश्यक नहीं है, बल्कि भावना, राष्ट्रीयता की भावना के अंतर्गत भौतिक ज्ञान के प्रति चेतना जागृत होनी चाहिए कि उसका जितना भी भौगोलिक स्वरूप है, उस भौगोलिक स्वरूप को जानने की इच्छा हमारे मन में होनी चाहिए, ठीक है। तभी राष्ट्रीयता की भावना सार्थक सिद्ध हो सकती है। जब हम उसके बारे में जान लेंगे और उसका इतना ज्ञान प्राप्त कर लेंगे और उसके प्रति हमारे हृदय में एक अज, पूजनीय, पूजा योग्य भावना जब आ जाती है कि इस पृथ्वी ने हमें क्या क्या दिया है, तो फिर वो राष्ट्रीयता की भावना सिद्ध हो सकती है। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। पृथ्वी और आकाश के बीच तथा समुद्र में कौन कौन सी अपार संपदा देखने को मिलती है? पृथ्वी और आकाश के बीच, यानी कि ये हमारी पृथ्वी है और ये बहुत बड़ा आकाश है, इन दोनों के बीच में क्या-क्या चीजें हैं जो हमें देखने को मिलती है। ठीक है, तो देखिए बहुत जगह तो यहाँ पर गैस है, बहुत जगह यहाँ पर कुछ और है, गैसों का भंडार है। फिर यहाँ जो पृथ्वी है जो अंदर बोली जाती है, उस अंदर पृथ्वी के इस आवरण में यहाँ पर बहुत सारे खनिज वगैरह, बहुत सारी चीजें, ठीक है। और यहाँ ब्रह्मांड के अंतरिक्ष से पहले यहाँ हमें कुछ नक्षत्र वगैरह दिखाई देते हैं, तारे, है ना, ग्रह वगैरह सब कुछ हमें दिखाई देते हैं। तो ये कह रहे हैं कि पृथ्वी और आकाश के बीच में हमें क्या-क्या दिखाई देता है, तो पृथ्वी और आकाश के बीच अनेक नक्षत्र, विभिन्न प्रकार की गैसें आदि तथा समुद्र में जलचर, विभिन्न प्रकार के खनिज और रत्न जैसी अपार संपदा देखने को मिलती है। देखो क्या क्या देखने को मिलती है, नक्षत्र यानी कि तारे जो स्टार्स होते हैं वो, ठीक है। उसके बाद में विभिन्न प्रकार की गैसें, यानी कि पृथ्वी और आकाश के बीच में कई मंडल है, उन मंडलों के माध्यम से हमें कई प्रकार की गैसें देखने को मिलती है, ठीक है, आदि तथा समुद्र में। और फिर जो पृथ्वी है, समुद्र, समुद्र के जो तल होता है वहाँ पृथ्वी होती है, लेकिन पृथ्वी और आकाश के बीच में अगर समुद्र है तो समुद्र के अंदर अनेक प्रकार के खनिज, रत्न और अपार संपदा देखने को मिलती है। समुद्र में बहुत बड़ा खजाना होता है, यानी कि प्रकृति का आप देखो तो इतना बड़ा भंडार रखा हुआ है वहाँ पर, जिसकी हम तुलना नहीं कर सकते, किसी प्रकार से कल्पना नहीं कर सकते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर नौ की तरफ। राष्ट्र अथवा राष्ट्र के निवासियों को, राष्ट्र अथवा राष्ट्र कहो या राष्ट्र के निवासी कहो, ठीक है। अगर हम राष्ट्र कहते हैं तब भी वो व्यक्तियों को संबोधित कर रहा है, और राष्ट्र के निवासी कहते हैं तब भी वह व्यक्तियों को संबोधित कर रहा है, ठीक है। तो राष्ट्र अथवा राष्ट्र के निवासियों को कब तक सुप्त, सुप्त का मतलब सोया हुआ, सोया हुआ, कब तक सुप्त ही समझना चाहिए। तो यहाँ पर कहा गया है कि राष्ट्र अथवा राष्ट्र के निवासियों को तब तक सुप्त ही समझना चाहिए, यानी सोया हुआ समझना चाहिए, जब तक राष्ट्र के नवयुवक जागरूक और जिज्ञासु नहीं होते हैं। जब तक राष्ट्र की युवा पीढ़ी किसी भी प्रकार से राष्ट्र के को जानने के लिए, उसके अंदर के खजाने को जानने के लिए, उसकी राष्ट्रीयता की भावना को जागृत करने के लिए किसी प्रकार से राष्ट्र के प्रति जागरूक और जिज्ञासु नहीं है, तो मान लीजिए कि वह जो पीढ़ी है, वह युवा पीढ़ी है, नवयुवक दल है, वह सोई हुई अवस्था में है, अभी जागृत अवस्था में नहीं है, इसलिए उनको जगाने का कार्य करना है। आया समझ में? तो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। किसी भी राष्ट्र के भौतिक स्वरूप को उन्नत बनाने हेतु, उन्नत यानी कि उसको विकसित बनाने हेतु, ठीक है, विकसित बनाने हेतु सर्वाधिक आवश्यकता किस बात की है? किसी भी राष्ट्र के भौतिक स्वरूप को। और भौतिक स्वरूप क्या होता है? उसका भौगोलिक आकार, उसका भूभाग। तो उसको भौगोलिक आकार को हम किस प्रकार सुंदर बना सकते हैं? तो देखिए, किसी भी राष्ट्र के भौतिक स्वरूप को उन्नत बनाने हेतु इस बात की सर्वाधिक आवश्यकता है कि विज्ञान और उद्यम, उद्यम यानी कि उद्योग, विज्ञान और उद्योग अर्थात देश में काम करने वाले श्रमिक आदि एक साथ मिलकर काम करें। ये आवश्यक है कि विज्ञान और श्रमिक यानी कि कहीं कहीं पर मशीनीकरण हुआ है तो ऐसा नहीं है कि मशीनीकरण हो गया है तो आप मनुष्य को वहां से हटा देंगे, श्रमिकों को वहां से हटा देंगे, ऐसा नहीं। मशीनीकरण से आप अपने रोजगार को बढ़ा सकते हैं, लेकिन आपको श्रमिकों की मदद करके, जब तक आप श्रमिकों को शामिल नहीं करेंगे तब तक आप किसी राष्ट्र को उन्नत नहीं बना सकते हो। मशीनीकरण हो जाता है लेकिन उससे श्रमिक अगर हट जाते हैं तो फिर वह राष्ट्र का निर्माण नहीं होगा, फिर वहां बेरोजगारी हो जाएगी। तो राष्ट्र के उन्नत निर्माण के लिए यानी विकसित अवस्था में लाने के लिए उसके भौतिक स्वरूप को यह आवश्यक है कि अगर विज्ञान का विकास हो रहा है तो उसके साथ में उद्यम का विकास भी होना चाहिए, यानी कि विज्ञान और उद्योग दोनों मिलकर श्रमिकों के साथ मिलकर, ठीक है, और फिर किसी राष्ट्र को उन्नत बना, बना सकते हैं। आदि साथ मिलकर काम करें तो फिर वो राष्ट्र उन्नति के शिखर पर पहुंच जाता है। आगे चलते हैं हमारा प्रश्न नंबर ग्यारह, हमारा प्रमुख ध्येय या उद्देश्य क्या होना चाहिए? ठीक है, तो उत्तर है हमारा प्रमुख ध्येय या उद्देश्य यह होना चाहिए कि देश में एक भी हाथ बिना काम अथवा रोजगार के न रहे। बिल्कुल, क्योंकि अगर बिना काम और रोजगार के रहे तो इसका मतलब है बेरोजगार है और फिर वह निर्धनता को बढ़ावा देती है। बेरोजगारी निर्धनता को, अशिक्षा को, बहुत सारी चीजों को बढ़ावा देती है। ठीक है, इसलिए हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य, हमारी राष्ट्रीयता की भावना का सबसे बड़ा उद्देश्य यह होना चाहिए कि इस देश में कोई भी व्यक्ति बिना काम का यानी कि बिना रोजगार का न हो, बेरोजगार न हो। अगर रोज सभी व्यक्तियों के पास रोजगार है तो उस वह एक राष्ट्र बहुत ही उन्नति करता हुआ राष्ट्र, विकसित राष्ट्र कहला जाएगा। ठीक है, क्योंकि बेरोजगारी सबसे बड़ा अभिशाप है। बेरोजगारी के कारण बहुत सारी समस्याओं का उद्भव होता है, बहुत सारी समस्या पैदा हो जाती है। तो इसलिए सबसे बड़े, सबसे जरूरी जो कार्य वह है कि बेरोजगारी को खत्म किया जाए, यानी कि ऐसी ऐसी कोशिश की जाए जिससे बिना हाथ में कोई भी व्यक्ति ऐसा ना हो जिसके हाथ में काम ना हो अथवा रोजगार ना हो। ठीक है, सभी को उनकी योग्यता और क्षमता के अनुरूप रोजगार प्राप्त हो। ठीक है, ऐसा नहीं कह रहे हैं कि भाई सभी को ऑफिस में काम करना, करने के लिए कार्य मिले, जिसकी जैसी क्षमता, जैसी शिक्षा, जितनी काबिलियत, उस हिसाब से उसको रोजगार मिल जाएगा। ठीक है, इसके अभाव में देश की समृद्धि उद्देश्य प्राप्त नहीं हो पाएगा। देश की समृद्धि का जो उद्देश्य है वह उद्देश्य प्राप्त नहीं हो पाएगा। और अगर बेरोजगारी है, देश में बेरोजगारी बहुत भरी हुई है, तो आप किसी भी देश को विकसित करने का सपना आपका जो है वो अधूरा रह जाएगा, वो कभी भी पूरा नहीं हो पाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं हम हमारे प्रश्न नंबर 11 की तरफ। अपनी मातृभूमि की समग्र, समग्र यानी संपूर्ण, ठीक है, समग्र यानी संपूर्ण और सर्वोत्तम समृद्धि और इसके रूप सौंदर्य को चरम सीमा तक पहुंचाने के लिए क्या आवश्यक है? क्या आपकी, आप अपनी मातृभूमि के संपूर्ण सर्वोत्तम, पूरी तरह से बहुत ऊंची सर्वोत्तम समृद्धि और इसके रूप सौंदर्य को चरम सीमा तक पहुंचाने के लिए इससे ज्यादा सुंदर कोई ना हो, इससे ज्यादा उन्नति किसी की नहीं हो, इस स्थिति तक पहुंचाने के लिए आपको क्या करना, करने की आवश्यकता होगी? ठीक है, तो उत्तर में देखिए क्या लिखा है कि अपनी मातृभूमि की समग्र और सर्वोत्तम समृद्धि और इसके रूप सौंदर्य को चरम सीमा तक पहुंचाने के लिए यह आवश्यक है कि विज्ञान का विकास इस प्रकार किया जाए कि देश में हर हाथ को रोजगार मिल सके। यानी कि यहाँ पर जो बात बताई गई है वो मुख्य रूप से रोजगार की बात बताई गई है। एक राष्ट्र के निर्माण में युवाओं को जब रोजगार मिल जाता है तो उस राष्ट्र का निर्माण बखूबी और बहुत अच्छे तरह से होता है। तो लेखक यहाँ पर यही कहना चाह रहे हैं कि राष्ट्र के निर्माण में रोजगार का महत्वपूर्ण योगदान है कि रोजगार अगर किसी की, किसी के पास है तो वह राष्ट्र के निर्माण में पूर्णतः सहयोग देगा और वो जो सहयोग होगा वो बहुत ही राष्ट्र को समग्र और सर्वोत्तम समृद्धि प्रदान करेगा। उसका रूप सौंदर्य यानी कि फिर तो आप राष्ट्र की सुंदरता दे, देखिए, आपको कोई और सुंदर लगेगा ही नहीं। ऐसे यहाँ पर विचार है। अब आते हैं हम प्रश्न नंबर 12 की तरफ। पृथ्वी को मातृभूमि की संज्ञा किस कारण प्राप्त होती है? कि पृथ्वी को मातृभूमि क्यों कहते हैं भाई? ठीक है, मातृभूमि हम जहाँ रहते हैं वह हमारी मातृभूमि है, तो ये क्यों कहा जाता है? पृथ्वी को मातृभूमि की संज्ञा इसलिए प्राप्त होती है क्योंकि पृथ्वी पर जन यानी कि मनुष्य का निवास है। ठीक है, पृथ्वी पर मनुष्य का निवास है, इसलिए यहाँ इसको मातृभूमि कहा जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं हम प्रश्न नंबर तेरह की तरफ। तो क्या है हमारा प्रश्न नंबर तेरह? अपनी मातृभूमि की समग्र और सर्वोत्तम समृद्धि, ये प्रश्न हो गया है। अब आते हैं हम प्रश्न नंबर चौदह की तरफ। ये वाला प्रश्न वही है जो पहले हुआ था, तो हम इसको नहीं करेंगे, हम प्रश्न नंबर चौदह करेंगे। उपयुक्त गद्यांश में राष्ट्र के किस तत्व के संबंध में लेखक ने अपने विचार व्यक्त किए हैं? तो उपयुक्त गद्यांश में राष्ट्र के दूसरे तत्व यानी कि जन के लिए, ठीक है, पहले देखिए तीन चीजों को प्राथमिकता दी थी, उसमें से पहली चीज आ गई है पृथ्वी, ठीक है, दूसरी चीज आ गई है जन यानी कि मनुष्य, ठीक है। तो दूसरे तत्व यानी कि जन के संबंध में लेखक ने अपने विचार यहाँ व्यक्त किए हैं। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ। तो प्रश्न नंबर पंद्रह है, राष्ट्र के स्वरूप का निर्माण किन दो तत्वों की विद्यमानता की स्थिति में ही संभव है? ठीक है, वैसे तो तीन तत्वों को बोला है, लेकिन किसी भी राष्ट्र अगर बनता है तो वो कैसे बनेगा, दो तत्व तो अति आवश्यक है। तीसरा तत्व होता है उसके बाद उसके विकास और उसके उत्थान और पतन की बात हो जाती है कि राष्ट्र का पतन हो गया, लेकिन राष्ट्र का निर्माण ही कैसे हुआ है, तो उसमें दो तत्वों का समावेश अनिवार्य है। तो दो तत्व कौन कौन से हैं? राष्ट्र के स्वरूप का निर्माण पृथ्वी और जन, इन दो तत्वों की विद्यमानता की स्थिति में ही संभव है कि एक निश्चित भूभाग होगा और इस निश्चित भूभाग में कुछ जनसंख्या निवास करती है तो वह एक राष्ट्र का निर्माण करती है, यानी कि एक देश का निर्माण करती है। और उस देश के निर्माण में जब देश भक्ति की जब भावना आ जाती है तो उसे राष्ट्रीयता कहते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सोलह की तरफ। राष्ट्र निर्माण के अंकुर किस भावना के आधार पर उत्पन्न होते हैं? ठीक है, किस भावना के आधार पर होते हैं कि राष्ट्र निर्माण के अंकुर इस भावना के आधार पर उत्पन्न होते हैं कि किसी भी भूभाग में निवास करने वाले मनुष्य, किसी भी भूभाग में, जैसे कोई कोई भी भूभाग है, कोई भूमि का छोटा सा टुकड़ा है, उस टुकड़े पर कुछ लोग निवास कर रहे हैं, तो निवास करने वाले मनुष्य वहां की भूमि को जहां पर निवास कर रहे हैं तो वहां की, वहां उस भूमि से उनको सब कुछ प्राप्त हो रहा है, रोजगार प्राप्त हो रहा है, वे स्वच्छ वायु में सांस ले रहे हैं, वहाँ पेड़ पौधे हैं, प्रकृति का वे आनंद ले रहे हैं, किसी भी प्रकार से जल, अन्न, धन सब चीज़ों का वहाँ पर वे आनंद ले रहे हैं। तो इसलिए यानी कि वहाँ मनुष्य की भूमि को अपनी सच्ची माता और स्वयं को उस भूमि का पुत्र मानने लग जाते हैं। ठीक है, जहाँ वे निश्चित भूभाग में कुछ निवास कर रहे हैं, उस निवास करने वाले स्थान पर को वे एक माता के रूप में देखते हैं और माता उन और वे स्वयं को उस माता का पुत्र मानते हैं कि अगर माता हमें पोषण देती है तो हमारे भी कर्तव्य बनते हैं उस माता के प्रति, तो उन्हें कौन उन्हें कौन कौन से कार्य करने हैं। तो इस प्रकार माता और पुत्र के भाव से वे अपने कर्तव्यों का निर्वाह करते हैं, यानी कि अपने कार्य करते हैं। ठीक है, यानी कि किस राष्ट्र निर्माण के अंकुर किस भावना के आधार पर उत्पन्न होते हैं कि ये जो पृथ्वी है वो हमारी माता है और हम उसके पुत्र हैं। अगर यह हमारी भावना अगर सब में व्याप्त हो गई तो फिर राष्ट्र निर्माण के जो अंकुर है उसे कोई भी नष्ट नहीं कर सकता। नेक्स्ट चलते हैं हम प्रश्न नंबर सेवनटीन की तरफ। यह प्रमाण भाव प्रणाम भाव ही भूमि और जन का दृढ़ बंधन है। ठीक है, प्रणाम भाव ही भूमि और जल जन का दृढ़ बंधन है। इसी दृढ़ भित्ति पर राष्ट्र का भवन तैयार किया जाता है। भित्ति का मतलब क्या बोलेंगे? दृढ़ भित्ति यानी कि दृढ़ता की दीवार।
दृढ़ता की दीवार। कैसे दृढ़ भित्ति कैसे हुई? जैसे दीवारों से किसी का घर बनाया जा सकता है, वैसे ही सभी मनुष्य अपने मन में जब दृढ़ दृढ़ निश्चय कर लेंगे किसी कार्य को करने के लिए, तो फिर क्या उस दृढ़ निश्चयता के साथ में वो किसी राष्ट्र का निर्माण नहीं हो सकता क्या? बिल्कुल बेशक बहुत जरूरी होगा और अच्छा होगा और बहुत सुंदर होगा, सर्वोत्तम होगा फिर वो, वो राष्ट्र का निर्माण। क्यों? क्योंकि उनका जो निश्चय था, जिन्होंने निश्चय किया है राष्ट्र निर्माण करने के लिए, उनका निश्चय दृढ़ है, अड़िग है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो क्या बोला है इसमें कि ये प्रणाम भाव ही, प्रणाम भाव यानी कि झुकने का भाव, भूमि और जन का दृढ़ बंधन है। इसी दृढ़ दृढ़ भित्ति पर राष्ट्र का भवन तैयार किया जाता है। इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए कि अर्थ बताना है कि क्यों कहा गया है। यह प्रणाम भाव ही भूमि और जन का दृढ़ बंधन है। इसी दृढ़ भूमि पर, दृढ़ भूमि पर राष्ट्र का भवन तैयार किया जाता है। इस पंक्ति का आशय यह है कि अपनी धरती के प्रति आदर भाव व्यक्ति और धरती के संबंध को दृढ़ बनाता है। जब हमारी पृथ्वी के प्रति हमारे अंदर आदर के भाव होंगे, सम्मान के भाव होंगे, माता स्वरूप भाव होंगे, ठीक है, तो फिर वह हमारे जो संबंध है, धरती और मनुष्य के बीच के जो संबंध है, वे संबंध और दृढ़ करता है। और पृथ्वी तथा मनुष्य का दृढ़ संबंध राष्ट्र को पुष्ट और विकसित करता है। जब पृथ्वी और मनुष्य का जो संबंध है वो दृढ़ हो जाएगा तो फिर वो राष्ट्र का जो राष्ट्र को पुष्ट यानी कि पोषण देता है और राष्ट्र का विकास करता है। इस प्रकार आदर भाव की इस सुदृढ़ दीवार पर ही राष्ट्र का भवन निर्मित किया जा सकता है। ठीक है, समझ में आया सभी को? आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 है, पृथ्वी के वरदानों में कुछ पाने का अधिकार किसे होता है? कि अगर पृथ्वी वरदान देती है तो कौन इसका अधिकारी होता है, वरदान पाने का अधिकारी कौन होता है? तो पृथ्वी के वरदानों अथवा पृथ्वी में छिपी अपार संपदा में कुछ पाने का अधिकार केवल उन्हें ही होता है जो पुत्र धरती रूपी मात्रा का, माता का सत्कार करते हैं। कि जो ये मानते हैं कि ये जो धरती है वो हमारी माता है और हम इसके पुत्र हैं, तो उन्हीं को पृथ्वी की अमूल्य संपदा को पाने का अधिकार है और वे ही इसके अधिकारी माने गए हैं। ठीक है, जो ये समझते हैं, जो ये भाव रखते हैं कि मैं उसका पुत्र हूँ, पृथ्वी मेरी माता है। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। धरती माता के प्रत्येक सच्चे पुत्र का क्या कर्तव्य है? क्या कर्तव्य है भाई, मतलब क्या उनकी ड्यूटीज है? तो धरती माता के प्रत्येक सच्चे पुत्र का, धरती इस पृथ्वी पर एक निश्चित भूभाग में एक भौगोलिक क्षेत्र में निवास करने वाले लोग एक राष्ट्र के लोग होते हैं, जनता होती है। तो उस जनता के उस पृथ्वी के बदले पृथ्वी के प्रति क्या कर्तव्य होते हैं? कुछ तो कर्तव्य होते हैं ना भाई। अगर पृथ्वी का कर्तव्य वे बखूबी से निभा रही है तो हमारे भी कोई कर्तव्य है पृथ्वी को लेकर कि हमें उसके लिए क्या-क्या करना चाहिए। तो क्या कर्तव्य है कि वह अपनी धरती माता से स्नेह करे, सबसे पहले तो उससे प्रेम करे, निस्वार्थ भाव से उसकी सेवा करे, कुछ पाने के लालच से नहीं कि एक माता की कैसे सेवा करते हैं कि बदले में हमें कुछ मिलना नहीं है, ऐसा नहीं सोचना। लेकिन पृथ्वी तो स्वतः ही देती जाती है, लेकिन हमारा जो कर्तव्य है वह भी निस्वार्थ भाव से सेवा होनी चाहिए और इस प्रकार उसका आशीर्वाद प्राप्त करें। ठीक है, क्या कर्तव्य होना चाहिए? सबसे पहले तो स्नेह करें, निस्वार्थ भाव से उसकी सेवा करें और इस प्रकार उसका आशीर्वाद प्राप्त करें कि यह हमारे सारे कर्तव्य होने चाहिए पृथ्वी को लेकर। ठीक है, आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है उपर्युक्त गद्यांश का प्रसंग स्पष्ट कीजिए कि प्रसंग क्या है, यानी कि किस उपलक्ष्य में यह गद्यांश कहा गया है। उपर्युक्त गद्यांश में लेखक ने राष्ट्र के विभिन्न महत्वपूर्ण अंगों का विवेचन किया है, साथ ही यह भी स्पष्ट किया है कि हमें समानता का व्यवहार करते हुए अपनी धरती माता की निस्वार्थ भाव से सेवा करनी चाहिए। ठीक है, समानता का सभी व्यक्ति समान है इस पृथ्वी पर, न कोई अमीर है न गरीब है, न ऊंचा है न नीचा है, न छोटा है न बड़ा है। ठीक है, सभी व्यक्ति यहाँ पर समान है और समानता का भाव मन में लिए हुए सभी के साथ समानता का व्यवहार करना चाहिए और पृथ्वी की निस्वार्थ भाव से सेवा करनी चाहिए और पृथ्वी की जनता की भी निस्वार्थ भाव से सेवा करनी चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ। जो मातृभूमि के उदय के साथ जुड़ा हुआ है, मातृभूमि के उदय के साथ का मतलब कि जो मातृभूमि का जब निर्माण हुआ उस समय जो व्यक्ति उस उदय के साथ में उसके निर्माण के समय से जो जुड़ा हुआ है वह समान अधिकार भागी है। इस पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए कि जो मातृभूमि के उदय के साथ जुड़ा हुआ है वह समान अधिकार का भागी है। इस पंक्ति का भाव यह है कि इस धरती पर जिसका भी जन्म हुआ है, यानी कि इस पृथ्वी पर जब उसने प्रवेश किया, जब से वो धरती से जुड़ा हुआ है, ऐसा नहीं कि धरती का निर्माण हुआ था जब जब उसका खुद का निर्माण हुआ, जब इस पृथ्वी पर जो उसने जन्म लेकर कदम रखे थे, जन्म लेते ही उसका संबंध धरती से बन गया था। ठीक है, जिसका भी जन्म हुआ है वह समान रूप से समस्त सुविधाओं का अधिकारी है। कि जो भी व्यक्ति इस धरती पर आया है वह धरती के सभी रूपों को समान भाव से उपभोग करने का अधिकारी है। पृथ्वी में जितनी वस्तुएं हैं उनका उपभोग करने का अधिकारी है, पृथ्वी में जितने स्थान हैं उनमें विचरण करने का अधिकारी है। कहने का तात्पर्य यह है कि पृथ्वी की अमूल्य निधियां, धातुएं, जितनी भी धन संपदा है और जितने भी स्थान हैं उन सभी स्थानों का उपभोग करने का अधिकारी है जो व्यक्ति जन्म लेकर पृथ्वी पर आया है, क्योंकि उसका संबंध उस पृथ्वी के निर्माण से ही बन गया। यानी कि जब पृथ्वी थी, जब वो धरती पर आया, पृथ्वी पर आया, तब से उसका संबंध स्थापित हो गया।
वह समान रूप से समस्त सुविधाओं का अधिकारी है। इससे किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जा सकता, क्योंकि सभी उस धरती माता के पुत्र है, क्योंकि सभी पुत्र है और सबके लिए वो धरती माता है, तो उनका अधिकार बराबर है। ऐसा नहीं है कि ऊंचे कोई गरीब व्यक्ति है तो उसको अधिकार नहीं है, या अमीर व्यक्ति है उसको अधिकार है, कोई नेता का बेटा है तो उसको धरती पर की वस्तुओं को उपभोग करने का अधिकार ज़्यादा है, ऐसा नहीं है। यहाँ पर सभी व्यक्ति समान हैं। तो पृथ्वी जब असमानता नहीं दिखाती है तो हमें भी अब पृथ्वी के प्रति निस्वार्थ भाव से सेवा करनी चाहिए और किसी प्रकार की असमानता पृथ्वी के लोगों के प्रति नहीं दिखानी चाहिए। आगे चलते हैं हम प्रश्न नंबर 22 की तरफ, ठीक है। धरती पर रहने वाले मनुष्य किस दृष्टि से एक दूसरे से आगे पीछे हो सकते हैं? किस दृष्टि से हो सकते हैं कि रहत मनुष्य तो एक जैसे सभी, ठीक है, एक तरह का खान पान रहन सहन सब कुछ थोड़ा मिलता जुलता ही है, तो किस प्रकार से वे अलग है? और तो यहाँ बताया है कि विकसित, अर्ध विकसित अथवा विकसित सभ्यता और उच्च निम्न अथवा सामान्य रहन सहन के आधार पर पृथ्वी के विभिन्न भागों में रहने वाले लोग एक दूसरे से आगे पीछे हो सकते हैं। कहने का तात्पर्य यह है पूरी पंक्ति का कि जो राष्ट्र विकसित है, पूरी तरह से उन्नत हो गया है, या फिर जो राष्ट्र अभी कोशिश कर रहा है, ठीक है, इस प्रकार से थोड़ी सी भिन्नता हो सकती है। या फिर उच्च और निम्न, कोई राष्ट्र ऐसा है कि पृथ्वी पर अभी बताया कि अभी इससे पहले जो वाला जो क्वेश्चन था उसमें बताया था कि पृथ्वी समानता का भाव रखी रखती है, तो हमें भी पृथ्वी के में रहने वाले मनुष्यों के प्रति समानता का भाव रखना चाहिए। तो यहाँ इसका अपवाद हो गया कि जहाँ विकसित है और अर्ध विकसित है या फिर अविकसित है सभ्यता है, और उच्च निम्न अथवा अलग अलग प्रकार की, कोई ऊंची जाति है, कोई नीची जाति है, कोई उच्च सभ्यता है, कोई आ, बहुत ही विकसित सभ्यता है, कोई अभी विकासशील है, ऐसी अनेक अनेक प्रकार की जो जातियाँ, प्रजातियाँ, उपजातियाँ, ये समाज यहाँ पर व्याप्त है, उनके बीच में जो असमानताएं है वो यहाँ पर बताया गया है कि किस प्रकार उनसे आगे पीछे हो रहे हैं, कि कुछ लोग तो आगे बढ़ गए, कुछ लोग पीछे हैं, फिर कुछ लोग आगे बढ़ गए, कुछ लोग पीछे हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर आगे पीछे का भाव यहाँ व्यक्त हो रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 23, समन्वय का मार्ग क्या है? समन्वय, सबको एक समान अवसर और अधिकार प्रदान करना ही समन्वय का मार्ग है। यानी कि समन्वय, एक दूसरे से मिलकर रहना। अब मिलकर कब रहेंगे? जब एक समान मौका देंगे, ठीक है, हमारे पास जो भी अवसर आएगा, जो भी समय आएगा, एक समान आएगा, ठीक है, और एक समान अधिकार देंगे। अगर हमारे पास एक समान अधिकार है और एक समान अवसर है, एक जैसे अधिकार है और एक जैसे अवसर है, यानी कि हमारे पास समय है, एक जैसा मौका है, तो फिर हमारे मार्ग में, हमारा जो मार्ग है वो कैसा है? समन्वयवाद, यानी कि समन्वय का है, एक दूसरे से मेल मिलाप करके आगे बढ़ने का हमारा जो मार्ग है। हमारे रास्ते कैसे है? एक दूसरे से सामंजस्य स्थापित करके, एक दूसरे से मेल मिलाप करके, किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं, किसी प्रकार की कोई ऊंच नीचता नहीं, बस एक जैसे भाव मन में रख के और फिर जब हम आगे चलते हैं तो वो कहलाता है समन्वय का मार्ग, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसको कहेंगे क्वेश्चन नंबर 24, इसको कहेंगे 25 और अगला 26, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 24 है, इस अवतरण में राष्ट्र के किस तत्व पर प्रकाश डाला गया है? तो किस तत्व पर प्रकाश डाला है कि इस अवतरण में राष्ट्र के दूसरे अनिवार्य तत्व जन पर प्रकाश डाला है, यानी कि जनता पर, ठीक है, कि यहाँ एक निश्चित भूभाग में एक जनता भी होनी चाहिए तब एक राष्ट्र का निर्माण होता है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 25 की तरफ। जन का प्रवाह अनंत होता है, ठीक है, इस पंक्ति में निहित भाव स्पष्ट कीजिए। तो क्या भाव है इसमें देखिए, जन का प्रवाह अनंत होता है, इस पंक्ति में निहित भाव यह है कि प्रत्येक राष्ट्र का जो इतिहास है वो निरंतर बदलता रहता है, ठीक है, बिल्कुल, क्योंकि समय के अनुसार जैसे समय बदलता रहता है, प्रकृति भी क्या है, ये, ये जो संसार है वो कैसा है, परिवर्तनशील है, संसार का नियम है परिवर्तन। तो जैसे ही कोई भी राष्ट्र हो भले, उसमें कहा गया है कि प्रत्येक राष्ट्र का इतिहास, इतिहास, ठीक है, प्रत्येक राष्ट्र का जो इतिहास है वो समय के साथ बदलता रहता है तथा उसमें अनेक उतार चढ़ाव आते हैं, ठीक है, ऐसा स्थायी नहीं रहता है, कई उतार चढ़ावों के साथ में वो एक इतिहास बनता है, क्योंकि वर्तमान में जब तक इतिहास उतार चढ़ाव नहीं होंगे तब तक वो इतिहास नहीं बन पाएगा। वर्तमान में होने वाली घटनाएं जब पिछली चल जाती है, समय बीतने के साथ आगे बढ़ जाती है, तो वे जो घटनाएं हैं वह उनका जो संचालन है वह इतिहास कहलाता है, और आगे का समय जो हम चल रहे हैं वो वर्तमान और आने वाला भविष्य कहलाता है, ठीक है, यानी कि उसमें अनेक प्रकार के उतार चढ़ाव आते रहते हैं, किंतु राष्ट्र के निवासियों की जो श्रृंखला है, यानी कि जो कड़ी, श्रृंखला यानी कड़ी है, वो निरंतर चलती रहती है, ठीक है, वो नहीं रुकती है। राष्ट्र के जो निवासी है उनकी जो कड़ी है, चलने की जो प्रवृत्ति है, वो निरंतर चलती रहती है। मनुष्य पीढ़ी दर पीढ़ी अपने राष्ट्र के साथ जुड़ा रहता है, हमेशा पीढ़ी दर पीढ़ी, क्योंकि आ, आज एक पीढ़ी है वो हमारे दादा की है, फिर आगे जाएगी वो पापा की हुई, फिर वो आगे जाएगी, फिर हम हुए, फिर आगे गई। तो इस प्रकार से राष्ट्र की जो जड़ें हैं वो कहाँ से जुड़ी होती है, पीढ़ी दर पीढ़ी जुड़ी होती है। क्योंकि जब उसकी पीढ़ियाँ इतने वर्षों से एक स्थान पर रह रही है, वो राष्ट्रीयता की भावना उनके मन में जागृत थी, तो वही राष्ट्रीयता की भावना आज हमारे मन में होंगी। हमारे इतिहास में हमारे पूर्वज क्या करके आए हैं, वो राष्ट्रीयता की भावना अगर उनके मन में थी और उन्होंने ऐसे कार्य किए हैं, तो हमारे अंदर भी उस प्रकार के भाव होंगे, वही भाव होंगे अपनी पृथ्वी को लेकर, अपनी धरती माता को लेकर, ठीक है। तो यही बात इसमें कही गई है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 26 की तरफ।
ये सत्ताईस और ये अट्ठाईस, ठीक है। राष्ट्रीय जन का जीवन कब तक रहेगा? क्या पूछा गया है कि राष्ट्रीय जन का जीवन कब कब तक रहेगा, मतलब कितना समय है उसका। तो बताया है जब तक राष्ट्र रहेगा, राष्ट्र की प्रगति होती रहेगी, तभी तक राष्ट्रीय जन का जीवन बना रहेगा। यानी कि ये कहा है कि किसी निश्चित भूभाग में रहने वाले मनुष्य का जीवन कब तक रहेगा, तो दिखती सी बात है जब तक ये देश रहेगा, जब तक ये राष्ट्र रहेगा, जब तक ये पृथ्वी रहेगी, ठीक है। और इस पृथ्वी पर जब तक प्रगति होती रहेगी, इस धरती पर हमारे देश की जब तक विकास होता रहेगा तब तक हम रहेंगे, क्योंकि विकसित देश ही मनुष्य को आगे बढ़ाता है, ठीक है, मनुष्य की प्रगति करता है। तो जब तक ये राष्ट्र रहेगा, यानी कि निश्चित भूभाग रहेगा, जब तक प्रगति होती रहेगी, यानी कि हमारा देश है जो विकास करता जाएगा, विकसित होता जाएगा, तब तक हम रहेंगे और हम भी सफल रहेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस की तरफ कि राष्ट्र के निवासियों का निरंतर चलता रहने वाला जीवन किसके समान बताया गया है? तो किसके समान बताया है? राष्ट्र के निवासियों का निरंतर चलता रहने वाला जो जीवन है वो नदी के प्रवाह के समान बताया गया है। क्यों बताया गया नदी के प्रवाह के समान? कि राष्ट्र की जो जनता है वो किस प्रकार से जीवन जीती है, उनका जो जीवन है वो कैसे चलता है, क्या पलट कर वापस आता है? पलट कर वापस उसी समय आता है। कल जो हमारा समय चला गया, आज हम जो जी रहे हैं, हम क्या उस बीते हुए कल में जा सकते हैं कभी भी? उसी प्रकार से जैसे नदी, नदी जब बहती है तो कभी भी उल्टी नहीं आती है, वापस अपने उस, उस, उस स्थान से नहीं आती है जहाँ से वो उद्गम हुई है, जहाँ उसका उद्गम स्थान है वहाँ वो कभी नहीं जा सकती है, ठीक है। वह तो अपने गंतव्य स्थान तक जाएगी जहाँ उसका लक्ष्य है, उसका उद्देश्य है कि मुझे वहां तक पहुंचना है, अन्यथा वो कभी पलटकर नहीं आती है। उसी प्रकार से हमारा जीवन भी ऐसा ही है, हमारा जीवन भी आगे बढ़ता रहता है, कभी पीछे की तरफ नहीं आता है। तो राष्ट्र के निवासियों का जो निरंतर चलता रहने वाला जीवन है वो किसके समान बताया है? एक नदी के समान बताया बताया है कि नदी किस प्रकार प्रवाह के साथ बहती रहती है, कभी पीछे मुड़कर नहीं आ पाती है। उसी प्रकार से हमारा जीवन भी प्रवाह के साथ निरंतर चलता रहता है, कभी भी पीछे मुड़कर नहीं आता है, ठीक है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 28 की तरफ। भूमि और जन के पश्चात राष्ट्र के किस तीसरे अंग पर इस गद्यांश में लेखक ने विचार व्यक्त किए हैं, ठीक है। तो राष्ट्र के निवासियों का निरंतर चलता रहने वाला जीवन नदी के प्रवाह के समान बताया है। और यहाँ बताएंगे कि भूमि और जन के पश्चात राष्ट्र के किस तीसरे अंग पर इस गद्यांश में व्यक्त किया है, तो राष्ट्र के बारे में बताया गया है, ठीक है। किसके बारे में बताया गया है? राष्ट्र के बारे में। ये जो पंक्ति है ये इसी का उत्तर है। यहाँ पर हम बोलेंगे कि भूमि और जन के पश्चात राष्ट्र के, ठीक है, राष्ट्र के किस तीसरे अंग की ओर इस गद्यांश में लेखक ने बताया है, तो किसके बारे में बताया है? राष्ट्र के बारे में बताया है।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा ये वाला राष्ट्र कि किसके लिए बताया है, राष्ट्र के। तीसरा अंग कौन सा है, राष्ट्र। पहला कौन सा होता है, भूमि, फिर जन और फिर राष्ट्र। ठीक है, राष्ट्रीयता की भावना के राष्ट्र क्या होता है। ठीक है, तो ये थे आज हमारे वासुदेव शरण अग्रवाल जी द्वारा लिखा गया पाठ राष्ट्र का स्वरूप के प्रश्न उत्तर आज हमने कर लिए हैं। तो यह हमारा जो पाठ है पूरा हो चुका है। नया लेसन लेकर फिर से हाजिर होते हैं, तब तक के लिए थैंक यू.